दोस्तो भजपा का विरोध तो आपने कई बार देखा होगा, कभी नौजवानों की तरफ से विरोध होते वे देखा होगा, कभी किसानों की तरफ से, कभी C.A.N.R.C. के नाम पर मुस्लिम समुदाई की तरफ से, ऐसे हजारों विरोध आपने देखे होंगे, कुल मिला कर भाजपा के हुए हैं लेकिन इस बार जो विरोध हुआ है ना दोस्तों ये नौजवान, किसान, पहलवान या फिर CNRC वालों ने नहीं बलकि भाजपा के कारिकरताओं ने विरोध किया है भाजपा के अपने पाटी के लोगों ने विरोध किया है और वो भी ऐसा कि सड़क प का विरोध प्रदर्शन है जो कि स्कॉर्पियो में पोस्टर बैनर के साथ गाड़ी के काफिले के साथ पूरे दलबल के साथ मध्यप्रदेश की सड़कों पर घूमते वे नजर आ रहे हैं और विरोध करते वे नजर आ रहे हैं क्योंकि भारतिये जंता पार्टी में का चुनाव है लेकिन चुनाव से पहले भाजपा के स्थिती बत से बत्तर बताई जा रही है कहा जा रहा है कि यहां पर सिफ बड़े बड़े नेताओं की ही चलती है कारिकरताओं की कोई पूछ नहीं है और सबसे बड़ा विरोध तो दोस्तों भाजपा के जिला अध्यक् करते हैं कि गाने पर मज जाुए गाडी के बोनेट पर लिखा बैनर पड़िए रतलाम में भाजपा की लड़ाई इस तरह गा बजाकर सडकों पर आ गई है यानि की गारी में गाना बजाकर व्छन का विरोध से बढ़कर एक बड़ी बड़ी गारिया चारो तरफ जंडा है, थार है, स्कॉर्पियो है, इनोवा है, तमाम गाडिया है और इस गाडियों में पोस्टर बैनरों में BJP के जिला अध्यक्ष को हटाने की अपील की जा रही है, गाना बजा बजा कर लोग सडकों पर विरोध कर रहे हैं, अब आप सोचिए दोस्तों कि जिस पार्टी में स्तीफा नहीं लिया जाता है, जी हाँ, यही कहा जाता था, राजुनात सिंग्ग की तरफ से कहा गया, BJP के तमाम नेताओं की तरफ से कहा गया, कि हमारे पार्टी में संसकार है, हमारे पार्टी के एक-एक नेता, एक-एक कारिकर्ता जो है, वो संसकारों से लेफ्स रहते हैं संसकार में भड़े पड़े रहते हैं और फिर देखिए ये संसकार मध्यप्रदेश के अंदर कैसा खोकला दिखाई दे रहा है कि भाजपा के खलाब भाजपा के ही लोग सड़कों पर उतर आए हैं हाला कि इसे पहले भी मध्यप्रदेश के अंदर तस्वीरे आपने बदलती भी देखी होगी जहाँ पर भाजपा के बड़े बड़े नेताओं ने कॉंग्रिस का दावन थामते वे दिखाई दिये सिंधिया के जो नजदीके थे सिंधिया के जो समर्थक थे 400 से जादा गाड़ियों के साथ कॉंग्रेस की सदस्ता लेने पहुँच गए कॉंग्रेस जवाइन कर लिया जो कभी सिंधिया के साथ हुआ करते थे सिंधिया जब से बीजेपी में आए हैं तब से बार-बार यही कहा जाता है कि बीजेपी में किसी को सम्मान नहीं दिया जा रहा है बीजेपी में अपमान हो रहा है और इस अपमान को ना सहने की कसम खाते वे चुनाफ से ठीक पहले तमाम वो लोग अपना घर बापसी करते वे दिखाई दिया जा रहा है हाला कि ये भी कहा जा रहा है कि जो जोती रादेत सिंधिया है वो भी शायद कॉंग्रेस में शामिल हो सकते हैं लेकिन ये खबरे हैं दोस्तों अफवा भी हो सकती है सत्य भी हो सकती है पता नहीं लेकिन जो अफवा खबरे जो भी आप कहा लीज़े जो भी नाम दे लीज़े इस्तिती यह हो गई है मद्यप्रदेश के अंदर कि जो टूट है जो फूट है वो सारवजनी कब सड़कों पर आ गई है गाना बजा बजा कर देश में बीजेपी मत सब्सक्राइब करना बिल कुल भी न भूले